अससलाम अलेकुमें स्टूडेंट्स यह है लामिकपाल गौवर्मेंट वाइस कॉलिज का पेपर्स सेकेंडर से रिलेटेट अब आप लोग सोच चूर होंगे कि हम लोग कॉलिज पेपर्स को क्यों देखते हैं कॉलिज पेपर्स क्यों इंपॉर्टन होते हैं इस्टूडेंट्स देखें जो कॉलिज के पेपर्स होते हैं वो प्रोफेसर बनाते हैं और प्रोफेसर उस टीज का आइडिया लगा सकते हैं क्योंकि वो एक्स्पियेंस होते हैं कि कॉन से टॉपिक जो है वो एक्जैम के पॉइंट अफ यू से इंपॉर्टन है इसलिए इस्टूरेंट्स प्रीफर करते हैं कि जो कॉलिज में टीचर्स पेपर बना रहे हैं उसको भी एक बार जरूर देख लें क्या पता उससे जो क्योशन्स हैं वो एक्जैम में आ जो हैं उसके इलावा एक मटेयल मिल जाता होना है प्रेक्टिस करने के लिए कि उनके तैयारी कैसी है जब आप कोई पेपर देखते हैं तो आप उसमें ये भी चेक करते हैं कि हमें क्या-क्या तैयारी है हमें क्या-क्या याद तिक माक करते हैं और फिर आप अंदाज़ा लगाते हैं ये तो मैंने याद नहीं किया, इसको मुझे याद करना चाहिए, इसकी मेरी तयारी नहीं है, ये topic तो मुझे important नहीं लग रहा था, लेकिन ये तो college paper में आ गया है, तो हमें ये भी इसकी भी तयारी कर लें चाहिए, और फिर MCQ solve कर लेते हैं, अच्छा ये काम करते हैं वो ही student है, ठीक है, तो हम भी हमारी भी कुश्च होती है, कि ऐसे students को हमारी वीडियो से मदद मिल सकें, और जिस नहीं PDF बनाया है, उसके लिए thank you, दौाओं में याद रखेगा,